Hello guys, welcome back to my channel. जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैंने एक न्यू कैमरा ले लिया है Sjcam10ProDualScreen, जैसे कि मैंने अपने लास्ट वीडियो में आपको बताया था। तो आज मैं अपने इस कैमरे का ना रिव्यू करने वाला हूँ, क्योंकि ये एस जे कैम की तरफ से एक फ्लैगशिप मॉडल है और इसका रिव्यू यूट्यूब पे अब तक नहीं आया है। तो मुझे लगा ये एक अच्छा मौका है इसका रिव्यू डालने का, ताकि जो लोग इसको ख़रीदना चाहते हैं वो पहले रिव्यू देखें, इसके बारे में जान लें कि इसका सॉफ्टवेयर, उसका इसका हार्डवेयर किस टाइप का है, इसकी ओवरऑल परफॉर्मेंस कैसी है। क्योंकि इसके मैंने देखा है यूट्यूब पे कोई रिव्यूज़ नहीं है, दो तीन रिव्यूज़ हैं वो ढंग के नहीं हैं, उसमें कुछ क्लैरिटी नहीं हो रही प्रोडक्ट के बारे में कि ये प्रोडक्ट एक्चुअल में है कैसा। क्योंकि जब मैंने लेना था तो मुझे भी ढंग से इसके रिव्यू कहीं मिले नहीं थे। मैंने इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर इंफॉर्मेशन पढ़ी और बस एक दो रिव्यू ढूंढने की कोशिश की तो मुझे नहीं मिले कोई ढंग के रिव्यूज़ इसके, तो मैंने ले लिया फिर भी। तो इस कैमरे की जो खासियत है वो ये है, ये एक बजट फ्रेंडली कैमरा है, एक्शन कैमरा है बेसिकली, जो कि बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देता है। मैंने इस कैमरे से दो दो वीडियोस, हाँ दो मैंने दो वीडियोस शूट किए हैं, तो मैं उनको भी दिखाऊंगा रेफरेंस के लिए कि परफॉर्मेंस कैसी है इसकी ऑडियो और वीडियो क्वालिटी की। और इसकी जो कंपटीशन में आज की डेट में कैमराज हैं, एक्शन कैमराज, वो आपके गोप्रो हीरो 10 हो गया, हीरो 9 हो गया और DJI का हो गया, वो इसके कंपटीशन में आते हैं, बट वो थोड़ा एक्सपेंसिव साइड पे पड़ते हैं। तो जिन लोगों का बजट थोड़ा सा लिमिटेड होता है तो उनके लिए एक बेस्ट चॉइस है ये। अब जी मैं कोई प्रोफेशनल रिव्यूअर नहीं हूँ प्रोडक्ट्स का, तो अगर मुझसे कोई पॉइंट, कोई टेक्निकल, कोई चीज़ ऐसी एस्पेक्ट अगर मिस हो जाए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। और ये जो प्रोडक्ट है इसका रिव्यू मेरे चैनल पे पहला है, तो चलो अब मैं स्टार्ट करता हूँ इसके बारे में।
तो ये इसका बॉक्स है और मैं इसको ना स्टार्ट कर चुका हूँ यूज़ करना। तो मुझे कुछ समझ में नहीं आया कि मैं दोबारा से इसको अनबॉक्स करूँ, पहले इसको पैक कर लूँ, उसके बाद दोबारा इसको पैक अनबॉक्सिंग करूँ, कहने का मतलब एक एक प्रोडक्ट को निकालूँ। तो मैंने सारी चीज़ें अलग से रख ली हैं निकाल के, तो मैं आपको एक बार एक एक करके सब कुछ दिखाऊंगा कि इस बॉक्स में क्या क्या आता है। तो स्टार्ट करते हैं बॉक्स के साथ। तो ये इस, इस इसका बॉक्स है, इस टाइप का बॉक्स मिलता है। इसमें लिख लिख रखा है इसके जो फीचर्स हैं कि 5 मीटर्स की बॉडी है इसकी, वाटरप्रूफ, 4K 60 FPS ये रिकॉर्ड कर सकता है, और ये सपोर्ट करता है 8x digital zoom, distortion correction, F P V F P V पे इसको आप माउंट कर सकते हो। एफ पी वी बेसिकली जो आपका ड्रोन पे माउंट होता है ये वो होता है। आप इस कैमरे को ड्रोन पे भी अटैच करके फिर शॉट ले ले सकते हो। और इसमें रोटेशन भी सपोर्ट कर, रोटेशन इन द सेंस अगर आप इस कैमरे को रोटेट कर देते हो, जैसे अभी ये ऐसे है, इसको आप घुमा दोगे उल्टी तरफ तो जो इसकी ये वाली स्क्रीन है ये दूसरी तरफ हो जाएगी, ताकि आप उस तरफ से भी शॉट ले सको उसको उल्टा करने के बाद भी कैमरे को। तो अभी मैंने सारा सामान निकाल लिया बॉक्स में से, ये बुकलेट रहने दी है मैंने, ये इसके इंस्ट्रक्शन मैनुअल है।
कुछ खास मोटी नहीं है, बट ठीक है, जो लोग पढ़ना चाहते हैं पढ़ सकते हो। ये स्टिकर्स मिलते हैं इस बॉक्स के अंदर, दो स्टिकर्स मिलते हैं। एक मैंने ऐसी वेस्ट कर दिया, कहीं लगा लिया था तो मेरे को पसंद नहीं आया, मैंने उसको उतार दिया। मैं कहा चलो छोड़ो, चलो अब बॉक्स को करते हैं साइड, और उस बॉक्स के अंदर से क्या क्या निकलता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो बॉक्स में जो पहली चीज़ निकलती है वो है ये इसका वाटरप्रूफ केस। ये एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी का वाटरप्रूफ केस है और इसको लगाने से फ़ायदा ये है कि आप अपने कैमरे को 100 फीट तक, यानी कि 100 फीट अंडर वाटर लेके जा सकते हो। ये क्योंकि ये पूरी तरीके से ना पैक है, इसमें पानी जाने की कोई जगह नहीं है। वैसे अगर आप ये केस नहीं लगाते हो तो कैमरा इटसेल्फ इतना कैपेबल है कि वो 16 फीट तक पानी के अंदर जा सकता है, और इसको लगाने के बाद तो आप 100 फीट अंदर तक जा सकते हो। फिर आता है जी ये फ्रेम माउंट। इसको आप हेलमेट पे या जो ट्राईपॉड्स होते हैं उनके ऊपर अटैच करके फिर कैमरे को अटैच कर सकते हो। ये फ्रेम माउंट होता है। ये आपको वैसे कोई अंडर वाटर कोई प्रोटेक्शन नहीं देता, बट ये ओवरऑल प्रोटेक्शन देता है। इनकेस अगर कभी कैमरा गिर जाए तो उससे प्रोटेक्शन देने के लिए ये काफ़ी काम में आता है। साइड में जो ये दे रखे हैं इन्होंने कट, ये वाला जो कट है ऊपर वाला, ये आपका स्पीकर के लिए, कैमरे के अंदर एक स्पीकर भी आता है, मॉनिटरिंग स्पीकर कहते हैं उसको। उससे आप सिर्फ ये टेस्ट कर सकते हो कि कैमरा ऑडियो रिकॉर्ड कर रहा है या नहीं। और जो जो नीचे वाला है कट आउट, ये वाला, इसमें से आप कैमरे के अंदर जो यूएसबी पोर्ट और माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट है उसको एक्सेस देने के लिए होता है। इनकेस अगर हमने कैमरा इसमें फिट कर रखा माउंट में, तो जब आपको केबल लगानी होगी या कार्ड को निकालना होगा तो आप यहाँ से ईजिली निकाल सकते हो, आपको कैमरे को निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसमें से। तो अभी मैंने सारा सामान कर लिया है फ्रेम के अंडर। तो ये वाला जो है ये आपका बेस माउंट है बेसिकली। बेस माउंट ये नीचे वाला है, जो नीचे वाला जो साइड है इसकी, ये वाली, ये ये बेस माउंट है। इसके ऊपर लगा हुआ है टिल्टिंग बेस अटैचमेंट, जो मैंने इसमें इस, इस वक्त फिट कर रखा है। इसको आप अटैच कर सकते हो बेस माउंट के साथ, जो मैंने अभी आपको जस्ट दिखाया। उसके बाद दो थ्री एम की आपको टेप्स मिलती हैं। आपको इनकेस अगर कैमरा कहीं चिपकाना है हेलमेट पे या और कहीं, तो इनके थ्रू आप चिपका सकते हो और पैकिंग भी दे सकते हो बीच में उनके। और एक आपको ये अटैचमेंट मिलता है, ये भी बेसिकली बेस अटैचमेंट है। इसमें दो टाइप की बेस अटैचमेंट्स मिलती हैं, एक फ्लैट टाइप की होती है नीचे से, एक थोड़ी सी कर्व्ड होती है, जैसे कि ये वाली है, ये देखो आप थोड़ी कर्व्ड है, इसमें कर्व है, और इस इस वाली में कोई कर्व नहीं है, ये बिल्कुल फ्लैट है। तो ये कंपैटिबल होता है हेलमेट्स के लिए कि आपको आपका हेलमेट किस टाइप का है। अगर कर्व टाइप का है तो फिर आपको कर्व वाली चलेगी, नहीं तो फिर फ्लैट वाली चलेगी। और एक ये क्लोथ मिलता है लेंस को साफ़ करने के लिए, ये अटैच करने के लिए स्क्रू बेस माउंट पे जब कैमरे को अटैच करोगे तो इसके थ्रू आप कैमरे को कस सकते हो बेस माउंट के अंदर, और बेस माउंट को फिर उसके हेलमेट के अंदर कस सकते हो।
और एक मिलती है ये आपको ये U S B cable, U S B type C, मैं आपको दिखाता हूँ। ये type C to type A U S B cable है। तो ये सब तो बातें हो गई अटैचमेंट्स की जो इसके साथ मिलते हैं। अब बात कर लेते हैं हम मेन प्रोडक्ट की हमारा, जो कि है Sjcam10ProDualScreen। ये है जी कैमरा, कुछ इस टाइप का दिखाई देता है। इसका जो लेंस है जो अंदर, ये 12 मेगापिक्सल का लेंस है। इसमें दो एस्फेरिकल लेंसेज हैं। जो ये ऊपर वाला पोर्शन देख रहे हो, ये, ये जो ये वाला है, ये पार्ट, ये इसका ओपन हो जाता है, खुल जाता है ये। इनकेस अगर इसमें स्क्रैच लग जाए या आपको इसको चेंज करना हो तो आप इसको घुमा के खोल सकते हो। और इसके ऊपर जो ये लेंस लेंस कवर है बेसिकली, जो ग्लास वाला एरिया है, इसका एक फ़ायदा ये भी है कि जो मेन लेंस है इसका अंदर की तरफ, ये इसको भी प्रोटेक्शन कर प्रोटेक्शन देता है, जैसे इसके अंदर पानी ना चला जाए या डस्ट ना चला जाए। और इस तरफ ये इसकी आईपीएस वाली एलसीडी है 1.3 इंचेस की, सेल्फी रिकॉर्डिंग डिस्प्ले भी कहते हैं इसको। और ये इसका एलईडी इंडिकेटर है, जब स्टेटस इंडिकेटर है, जब आपका कैमरा रिकॉर्ड कर रहा होगा फुटेजेस को तो ये कंटिन्यूसली ब्लिंक करेगा ब्लू कलर में। नीचे ये ब्रांडिंग दे रखी है S J cam S J ten pro dual screen. साथ में इसका, इसके अंदर दो स्टीरियो माइक्रोफोन्स आते हैं इस कैमरे के अंदर, ताकि आपकी आवाज़ स्टीरियो वे में रिकॉर्ड हो, एकदम क्रिस्टल क्लियर। साइड में ये मॉनिटरिंग स्पीकर है इसका। इसकी आवाज़ ऐसे सुनने के लिए नहीं होती कि आप इससे पूरी की पूरी फुटेज सुन सको, वैसे तो सुन सकते हो बट इतनी क्लियर नहीं होती वो। ये सिर्फ मॉनिटरिंग स्पीकर होता है ये देखने के लिए कि आपका कैमरा रिकॉर्ड कर रहा है या नहीं कर रहा वॉइस को। साइड में इस तरफ आपको माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट मिल जाएगा, एक यूएसबी टाइप सी का पोर्ट मिल जाएगा। ये इसकी मेन 2.33 इंचेस की आईपीएस टच स्क्रीन डिस्प्ले है। इस तरफ कुछ भी नहीं है। नीचे बैटरी कंपार्टमेंट हो गया आपका। ये आपका ट्राइपॉड माउंट हो गया, इसको भी मैंने एक दो बार यूज़ किया है, ठीक रहता है ये भी। बट जो एक्चुअल में दूसरा माउंट होता है जिसमें मेन बेस माउंट कनेक्ट हो जाता है, उसके साथ ज़्यादा बेटर लगता है हमको यूज़ करना एज़ कंपेयर टू ये वाला जो ट्राइपॉड माउंट होता है, क्योंकि ये थोड़ा सा कम रिलायबल होता है, क्योंकि इसका स्क्रू का जो डेप्थ है वो इतनी नहीं होती, तो मुझे थोड़ा बहुत डर लगता है कि कहीं इससे टूट के गिर ना जाए। और ऊपर की तरफ इसमें ये है रिकॉर्डिंग का बटन। इस पूरे कैमरे के अंदर सिर्फ एक बटन है, कोई बटन नहीं है इसके अंदर, देखो सिर्फ एक बटन है, इसी से ऑन ऑफ होता है और इसी से रिकॉर्डिंग स्टार्ट और स्टॉप होती है। अब बात कर लेते हैं इसकी बैटरी की। ये है इसकी बैटरी, ये thirteen hundred M A H milli ampere per hour की बैटरी है, जो कि डिसेंट बैकअप देती है। मैं ये नहीं कहूँगा कि इसका बैकअप बहुत कम है या बहुत ज़्यादा है, मतलब ठीक ठाक है यार इसका बैकअप। कंपनी ये क्लेम करती है कि ये four K thirty F P S recording करता है आपका एटी आवर्स तक, वो कि मैंने अभी पूरी तरीके से टेस्ट नहीं किया है, वो टेस्ट करना बाकी है। जो मैं टेस्ट कर लूँगा तो उसके बाद मैं आपको बता पाऊँगा। वैसे ओवरऑल ठीक है, बैटरी की परफॉर्मेंस इतनी बुरी नहीं है।
अब बात कर लेते हैं इसकी। ये मैंने अलग से परचेज़ किया है, ये कैमरे के साथ नहीं आया। वैसे कंपनी की ये बहुत मेरे को बात बुरी लगी थी ये जब मैंने बॉक्स खोला था कि कंपनी ने कोई भी कार्ड नहीं दिया इसके साथ। ये मस्ट हैव है, जब भी आप कैमरे को निकालो बॉक्स में से तो आपको उसके अंदर से कार्ड मिलना चाहिए ताकि आप टेस्ट कर सको उसी टाइम कि कैसी परफॉर्मेंस है उसकी। तो ये चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगी थी। ये मैंने अलग से ख़रीदा था SanDisk Extreme one ten twenty eight G B का। ये मुझे पड़ा था पंद्रह सोलह सौ के आसपास, पंद्रह और सोलह सौ के बीच में था इस, इसका प्राइस। और आप ये बेसिकली ना क्लास टेन वाला कार्ड होता है, ये आपको ये इसी टाइप का चाहिए होता है कार्ड इस कैमरे के साथ, क्योंकि ये वाले कैमरे जो होते हैं ये फोर के रिकॉर्डिंग करते हैं सिक्सटी एफ पी एस में। अगर आप, आप कोई अगर स्लो स्पीड का कार्ड लगाते हो उसके साथ तो वो चलेगा नहीं, आपका कैम, कैमरा या तो हैंग करेगा या एरर देगा कि कार्ड टू स्लो। तो आपको एक हाई स्पीड कैमरा चाहिए होगा इसके लिए, इस टाइप का। तो मुझे ये बेस्ट लगा। अगर आपने लेना है तो ये सैनडिस्क का एक्सट्रीम ले सकते हो, जिसमें आपको ये चीज़ मेक श्योर करनी होगी कि इसमें ए टू लिखा हो सामने की तरफ, जैसे कि आप स्क्रीन में देख रहे हो ए टू और वी थर्टी, ये दो चीज़ें आपने देखनी है, ये ऐसे ही लिखी होनी चाहिए, वही कार्ड कंपैटिबल होगा। इससे नीचे कार्ड लोगे तो वो फिर ढंग से काम नहीं करेंगे रिकॉर्डिंग में। और ये मेरे को लेंस का जो प्रोटेक्टर, जो ढक्कन सा होता है बेसिकली लेंस को प्रोटेक्ट करने के लिए, ये भी मिलता है इस बॉक्स के साथ। तो ये लगा के रखना चाहिए इसमें जब भी आप यूज़ ना करो, ताकि इसमें स्क्रैचेस ना लगे बिना बात के। चलो जी, अब बात कर लेते हैं इसके हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की। तो मैं इसको ऑन करता हूँ, ये हो गया ऑन। इसकी स्क्रीन पे कुछ इसकी जो बेसिक जो इन्फॉर्मेशन होती है, इसकी फंक्शनैलिटी और जो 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 सेटिंग्स ये यूज़ कर रहा है वो सब दिखा रहा है। ऊपर कॉर्नर में आपका वीडियो कैमरा जो मतलब जो वीडियो रिकॉर्डिंग होती है उसका आइकन आ रहा है। साथ में जो ज़ीरो ज़ीरो लिखे हुए हैं वो इसकी रिकॉर्डिंग का जो टाइम होता है वो शो करता है। साथ में इसकी एट नाइनटीन ट्वेंटी सिक्स जो लिखा हुआ है ये इसकी कैपेसिटी दिखा रहा है एस डी कार्ड में कि अभी ten eighty sixty F P S में ये इतने घंटे रिकॉर्ड कर सकता है। यहाँ पे इसका ये जायरो का, इसमें एक्चुअली सिक्स एक्सिस जायरोस्कोप सेंसर लगा हुआ है जो स्टेबलाइजेशन के लिए होता है, तो ये उसका आइकन है। साथ में माइक्रोफोन और बैटरी का स्टेटस, ये इसका सेटिंग्स, और ये जो साथ में है ये वाला आइकन है, ये वीडियो या जिस टाइम आप वीडियो रिकॉर्ड करते हो या फ़ोटोज़ कैप्चर करते हो उस टाइम उसकी सेटिंग्स को ट्वीक करने के लिए कि जैसे ईवी हो गया और वाइट बैलेंस हो गया, जायरो स्टेबलाइजेशन हो गई, एनकोडिंग हो गई, मीटरिंग मोड हो गया, ये सब जो सेटिंग्स होती हैं ये सब इसमें होती हैं। चलो जी, अब हम बात कर लेते हैं ये वीडियो रिकॉर्डिंग किस किस टाइप की कर सकता है। तो ये हमने इसकी खोली सेटिंग्स, इसको किया वीडियो पे क्लिक।
ये आ गई इसके अंदर रिकॉर्डिंग के इसके ऑप्शंस आ गए हैं ये बेसिकली कि ये 4K 30 FPS, ये साइड पे इसका इंटरफेस है इस टाइप का कि 30 FPS पे करना है या 50 पे करना है या 60 पे करना है। तो इस तरीके से ये इसके फ्रेम पर सेकंड्स हैं, 24 से लेके 60 FPS तक रिकॉर्ड कर सकता है ये। फिर आ जाता है जी 4K ultra. अब ये अल्ट्रा में सिर्फ दो ही तरीके के फ्रेम फ्रेम्स पर सेकंड सपोर्ट करता है, 24 और 30, बस इसमें सिर्फ दो ही ऑप्शन है। दो ऑप्शन का मतलब ये है कि जब आपने इसको 4K ultra पे सेट कर रखा है ना, तो अल्ट्रा का मतलब है कि ये वाइड एंगल में शूट करेगा अब ये, जो कि सिर्फ 30 और 24 FPS पे ही सपोर्ट करता है। फिर आ जाती है इसमें 2.7K की रिकॉर्डिंग सपोर्ट करता है ये। फिर 1440p 60 FPS और ये सब चलता जाएगा साथ में ही, और 1080 हो गया, उसके बाद 1080 अल्ट्रा हो गया 60 FPS वाला, 24 और ये सब जो मैंने आपको दिखाया है। उसी तरह 720p सबसे लास्ट है। 720p का फ़ायदा ये है, इसमें आप 240 FPS तक रिकॉर्ड कर सकते हो। अब 240 FPS का मतलब ये है कि ये बहुत ही स्लो मोशन में रिकॉर्ड कर सकता है वीडियोस को। और इसके अंदर आप 1080 में 120 FPS तक जा सकते हो। इसमें देखो इन्होंने ऑप्शन दे रखा है 120 FPS तक, 60, 50 और ये 24 FPS से स्टार्ट होके 120 FPS तक चला जाता है। तो अब बात करते हैं रेजोल्यूशंस की, बात तो हो गई। अब देखते हैं यहाँ पे क्या क्या ऑप्शन दे रखे हैं। इन्होंने दे रखा है यहाँ पे वीडियो टाइम लैप्स, नहीं sorry video lapse, slow motion, burst mode, photo lapse, photos, video plus photo, car mode और लाइव। तो ये सारे फीचर्स इसमें हैं। इसमें आप वीडियो लैप्स कर सकते हो, स्लो मोशंस वगैरह, और फ़ोटोज़ भी खींच सकते हो। फ़ोटोज़ इसमें बहुत अच्छी आती है, मैंने खींच के देखी हैं, बहुत अच्छी फ़ोटोज़ खींचता है ये। बर्स्ट मोड में आप बर्स्ट फ़ोटोज़ खींच सकते हो। एक बार जैसे आपने ये बटन दबाया तो ये एक साथ कि आपको फ़ोटोज़ बेसिकली खींच खींचनी कितनी मैं दिखाता हूँ आपको ज़रा, मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। जैसे आपने बर्स्ट मोड सेलेक्ट किया तो ये सेटिंग में हम गए, यहाँ पे आप पूछ रहे हैं आपको ये कितनी फ़ोटोज़ खींचनी है एक बार में। तो अगर आपने 30 फ़ोटो सेलेक्ट कर रखा है और आप इसका बटन दबाओगे ये वाला कैप्चर वाला, तो ये एक बार में 30 फ़ोटोज़ खींच लेगा। और उसी तरीके से ये इसमें सारी सेटिंग्स दे रखी हैं, वाइट बैलेंस कैसा चाहिए, ISO कैसा चाहिए, जो फ़ोटो की शार्पनेस होती है, मीटरिंग मोड आपको सेंटर चाहिए। मीटरिंग मोड में इसमें जो जनरल जो तीन सेट मीटरिंग मोड्स होते हैं जो हर कैमरा के अंदर आती हैं, सेंटर हो गया, स्पॉट हो गया और एवरेज हो गया, ये सब इसमें दे दिया गया है।
और इससे आप डायरेक्ट लाइव कर सकते हो, जैसे ये लाइव का ऑप्शन दे रखा है ना, तो अगर आपने लाइव जाना है तो जो एस जे कैम की ऐप आती है वो आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल करनी है। आपके पास एंड्रॉयड का फ़ोन है या आईओएस है एप्पल का, तो ये दोनों में सपोर्ट करती है। आपने सिर्फ वो ऐप डालनी है, यहाँ सेटअप करना है और लाइव का बटन दबाना है। डायरेक्टली आप इस कैमरे से लाइव जा सकते हो फेसबुक या यूट्यूब और एक दो प्लेटफॉर्म्स और भी हैं उन पे। और ये कार मोड जो है, अगर आपने कार में डैश कैम की तरह इसको हैंग करना है तो ये कार मोड आप सेलेक्ट कर सकते हो। ये उसका यूज़ ये होता है कार मोड का। अब आ जाते हैं यहाँ पे जी। अब होता क्या है कि जैसे हमने यहाँ से सेलेक्ट किया, अगर हमने वीडियो सेलेक्ट किया तो वीडियो के जो ऑप्शंस होंगे ना वो यहाँ पे आके खुल जाएंगे कि वीडियो में क्या-क्या हमें ऑप्शंस मिलते हैं वीडियो से रिलेटेड। जैसे आईएसओ हो गया, वीडियो क्वालिटी हो गई, वॉल्यूम हो गया, फाइल साइज़ हो गया, वो सब, शार्पनेस हो गई। जो मोड आप यहाँ सेलेक्ट करोगे उसी से रिलेटेड सेटिंग्स आपको यहाँ पे मिलेंगी। तो अब आते हैं, और ये ऊपर की तरफ आप नोटिस करो यहाँ पे लिखा हुआ आईएसओ, ये थोड़ा सा अभी जूम नहीं कर रहा, आईएसओ ऑटो पे अभी, तो अब यहाँ से आईएसओ सेलेक्ट कर सकते हो। अब आते हैं इसकी सेटिंग्स पे, तो ये लैंग्वेज हो गया, वाईफाई हो गया, इस कैमरे में वाईफाई का सपोर्ट भी है। वाईफाई का फ़ायदा ये है कि आप अपने इस कैमरे को डायरेक्टली फ़ोन के साथ कनेक्ट कर सकते हो वाईफाई, और आप फ़ोन के थ्रू इसको पूरा कंट्रोल कर सकते हो। अगर आपको ये वाली स्क्रीन यूज़ नहीं करनी या आपने हेलमेट में माउंट कर रखा है या किसी ऐसी जगह पे कैमरे को माउंट कर रखा है जहाँ पे आप इसको बार बार छेड़ना नहीं चाहते, तो फिर आप कैमरे को अटैच करो एक जगह पे और फ़ोन से पूरा कंट्रोल ले लो इसकी एस जे कैम की ऐप के थ्रू। तो एक वो बहुत ही एक ना कन्वीनियंट सा फीचर होता है, वो मुझे बहुत अच्छा लगा। बाकी ये वाईफाई की सेटिंग है, इसमें दो चैनल सपोर्ट करता है वाईफाई के, फाइव गीगाहर्ट्ज़ और टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़। ये फॉर्मेट का ऑप्शन है एसडी कार्ड को फॉर्मेट करने के लिए। ऐसा कहा जाता है कि एस जे कैम वाले कहते हैं कि आपको रेगुलर बेसिस पे ना कार्ड को फॉर्मेट करते रहना चाहिए ताकि उसकी कार्ड की जो सेहत है अच्छी रहे। सेहत का मतलब ये है कि फॉर्मेट करने से उसके अंदर जो क्लस्टरिंग होती है वो प्रॉपर रहती है। बाकी ये ऑटो पावर ऑफ कि कितनी देर में ऑफ़ हो जाए, तीन मिनट में या पाँच मिनट में, वो आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखो पाँच मिनट हो गया, दस मिनट हो गया, तीन मिनट हो गया, तो यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। और स्क्रीन डिस्प्ले डुअल स्क्रीन कि आपको सिर्फ एक ही स्क्रीन ऑन करनी है, ये पीछे वाली या ये जो आगे वाली है ये। तो अगर आप यहाँ से डुअल स्क्रीन पर रहोगे तो डुअल स्क्रीन को स्विच कर सकते हो, नहीं तो फिर सिंगल स्क्रीन रहेगी ये पीछे वाली जो अभी इस टाइम स्क्रीन पे देख रहे हो मेरे कैमरे की।
फिर एलसीडी आ जाता है ऑफ टाइम, कितनी देर में ऑफ़ करनी है एलसीडी को, थर्टी सेकेंड्स, वन मिनट, ऐसे कुछ करके अंदर ऑप्शन दे रखे हैं। इंडिकेटर लाइट्स, ये जो रिकॉर्डिंग वाली लाइट है कि ये जलानी चाहिए, जलनी चाहिए या नहीं जलनी चाहिए। की पैटर्न, ये जो है ना, ये बेसिकली जो कैमरे के साथ ना एक रिमोट मिलता है, वो एक एक्सेसरी होती है, वो अलग से ख़रीदनी पड़ती है। तो अगर आप वो एक्सेसरी ख़रीदो तो वो रिमोट होता है एक रिस्ट वॉच की तरह, उसको अपने रिस्ट पे पहनना है और आप वहीं से कैमरे को कंट्रोल कर सकते हो। तो ये उसी का आइकन बना हुआ है यहाँ पे की पैड टोन की तरह। तो अगर आप उसको रिस्ट वॉच को पहनोगे तो उसके जो स्विचेस को प्रेस करोगे ना तो उसके की पैड की टोन सुनाई देगी आपको या नहीं देगी, वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो इस ऑप्शन से। फिर आ जाते हैं जी रोटेट ऑफ, कि कैमरे की रोटेशन को हमने ऑफ़ करना है। जैसे अभी ये सीधा है ना, अगर ये ऐसे हो गया, हमने उल्टा करके माउंट कर दिया इसको, तो अब देखो स्क्रीन उल्टी आ रही है। तो अगर हमने इसको ऑन ऑफ कर दिया, ऑफ कर दिया या ऑन कर दिया, तो उल्टा करने के बाद ये स्क्रीन रोटेट हो जाएगी। तो एक ये बहुत ही अच्छा कन्वीनियंट फीचर मेरे को लगा। बाकी ये ब्राइटनेस है, स्क्रीन की ब्राइटनेस कितनी चाहिए आपको, वो यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। देखो ये अभी थोड़ा सा ना कैमरा मेरा शेक हो रहा हो क्योंकि मेरे पास अभी ट्राईपॉड वगैरह नहीं है, तो मैं अभी हाथ में रख के कैमरे को, मतलब मैं फ़ोन से शूट कर रहा हूँ, तो मैंने फ़ोन को ना हाथ में पकड़ रखा है, तो मैं उस तरीके से शूट कर रहा हूँ अभी, तो इसलिए थोड़ा सा हिल रहा होगा, तो मैनेज कर लेना उसको। बाकी ये कलर टेम्परेचर का ऑप्शन है कि आपको कलर वार्म चाहिए या ब्लूइश टाइप का चाहिए, वो सब है। बाकी गिम्बल कंट्रोल है इसमें, डेट टाइम है, एक्सटर्नल माइक्रोफोन आप कनेक्ट कर सकते हो। मैंने आपको साइड पे दिखाया था, यहाँ पे यूएसबी टाइप सी वाला पोर्ट था, वहाँ पे आप एक्सटर्नल माइक्रोफोन कनेक्ट कर सकते हो, बट मुझे उसकी ज़रूरत लगी नहीं क्योंकि इसकी जो स्टीरियो माइक्रोफोन्स है ना वो बहुत अच्छे काम करते हैं। एक्सटर्नल माइक्रोफोन की वैसे ज़रूरत पड़ी नहीं, इनकेस अगर कभी लगाना पड़े तो आप लगा सकते हो और यहाँ से ऑन ऑफ उसको कर सकते हो। फिर आ जाता है जी इसमें गिम्बल कंट्रोल, जैसे हमने गिम्बल पे माउंट करना है तो यहाँ से आप गिम्बल को ऑन ऑफ कर सकते हो, फिर सारा कंट्रोल कैमरे का गिम्बल ही करेगा। मतलब जो एक्स जो जायरोस्कोप के सेंसर्स होते हैं ना, फिर वो गिम्बल के काम करेंगे, कैमरे के इनबिल्ट जो जायरोस्कोप है वो नहीं काम करेगा फिर। तो इस टाइम पे ये वाला ऑप्शन आपका काम आएगा। और ये डिस्प्ले आईएसओ की स्क्रीन के सेंटर में आपने देखा होगा बीच में आईएसओ दिखा रहा था एक जगह पे, बिल्कुल बीच में, तो वो यहाँ से सेट कर सकते हैं हम कि डिस्प्ले आईएसओ उसको दिखाना है या नहीं दिखाना। बाकी ये डिफ़ॉल्ट फैक्ट्री सेटिंग्स पे करने के लिए है। ये फ्रिक्वेंसी है इसकी, जैसे लाइट्स फ्लक्चुएट करती हैं, कभी आपने देखा होगा। तो इंडिया में जो फ्रिक्वेंसी काम करती है वो फिफ्टी हर्ट्ज़ काम करती है। बाकी कुछ कंट्रीज़ ऐसी हैं यूरोपियन कंट्रीज जिसमें सिक्सटी हर्ट्ज़ पे फ्लिकरिंग, जब लाइट सपोज़ करो हम किसी लाइट को शूट कर रहे हैं तो वो बीच में जब फ्लिकरिंग करने लग जाता है ना, तो उस टाइम पे आपको सिक्सटी हर्ट्ज़ पे सेलेक्ट करना होता है। यूरोपियन कंट्रीज़ की बात कर रहा हूँ। इंडिया में इसको फिफ्टी हर्ट्ज़ पे ही रखना पड़ता है। इंडिया में अगर आपको सिक्सटी पे रखोगे तो फिर ये फ्लिकरिंग दिखाएगा, जो कि आपकी जो फुटेज है थोड़ी सी ख़राब करेगा। तो इसको फिफ्टी पे रखना है इंडिया के अंदर।
बाकी इसका ये यूज़र इंटरफेस है, एस जे कैम का चाहिए या क्लासिक चाहिए, मुझे तो एस जे कैम अच्छा लगता है तो मैंने एस जे कैम सेलेक्ट कर रखा है। और इसका ये फर्म फर्मवेयर वर्जन है, ये देखो इसमें इस टाइम चल रहा है वर्जन zero one five, zero point one point five. ये बॉक्स के अंदर से आया था इतना ज़ीरो पॉइंट वन पॉइंट फाइव। इसका फर्मवेयर वर्जन अपडेट करने के लिए आपको इसकी वेबसाइट पे जाना पड़ेगा एस जे कैम पे। उसके बाद आपको मॉडल सेलेक्ट करना पड़ेगा कौन सा कैमरा आपके पास है। उसके बाद फाइल आपको रार में मिलेगी, उसको एक्सट्रैक्ट करके इसके माइक्रो एसडी में डालना है। उसके बाद कैमरे को रिबूट करना है। रिबूट करने के बाद आपका जो फर्मवेयर का ऑप्शन है ना वो खुल जाएगा, फिर वहाँ से फर्मवेयर इसका अपडेट हो जाता है। तो ये है इसके फर्मवेयर की कहानी। बाकी इसमें जो ये मेन स्क्रीन है, इसमें ये वाला ऑप्शन रह गया था, ये कोने पे जहाँ मेरी फिंगर है, इसको आप दबाओगे तो ये प्रीव्यू के लिए होता है कि आपने जो फुटेज रिकॉर्ड किया उसको देखने के लिए। वीडियो पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे वीडियो फाइल्स आ जाएंगी। जैसे मैंने दो वीडियोस रिकॉर्ड की थी पहले टेस्टिंग के लिए, तो आप इनको यहाँ से प्ले बैक कर सकते हो। और उसी तरह ये फ़ोटो का ऑप्शन है, जो आपने फ़ोटोज़ क्लिक किए हैं तो वो अब यहाँ पे शो शो हो जाएंगी आपको। तो ये तो बातें होगी जी इसके सॉफ्टवेयर की और यूज़र इंटरफेस की। अब आप सोच रहे हो कि आपको इसकी वीडियो क्वालिटी कैसी है और इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है, वो अगर आपको जाननी है तो मैंने इसके कैमरे के साथ दो अपने वीडियोस जो मैंने व्लॉग शूट किए थे, तो मैंने वो इस कैमरे के साथ शूट किए थे। जो वॉइस रिकॉर्डिंग शूट की थी वो इसके इंटरनल जो माइक है, स्टीरियो माइक्रोफोन, वो मैंने उसी से शूट किया था, मैंने एक्सटर्नल माइक्रोफोन नहीं लगाया था। तो मैं उन दोनों वीडियोस के ना लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, तो उससे आपको इसकी 4K और 1080 यानी कि फुल एच डी की जो फुटेज है वो आपको पता चल जाएगा क्वालिटी उसकी कैसी है और साउंड क्वालिटी कैसी आती है वो भी आपको पता चल जाएगा। क्योंकि मैंने एक वीडियो जो है वो शूट किया था 4K में और दूसरा वीडियो मैंने शूट किया था 1080 में। एक मैंने 4K वाला शूट किया था 30 एफ पी एस और 1080 मैंने शूट किया था 60 एफ पी एस में। तो आपको दोनों का आइडिया लग जाएगा कि 4K की फुटेज कैसी है और फुल एच डी की फुटेज कैसी है। और इस कैमरे का जो स्लो मोशन है ना, मुझे इसका स्लो मोशन बहुत अच्छा लगा, जो कि मैंने आपको दिखाया था अभी। यह आपको यहाँ क्लिक करना है। ये एक्चुअली अभी थोड़ा सा दिक्कत क्लिक करने में इसलिए कर रहा है क्योंकि मैंने एक हाथ से फ़ोन पकड़ रखा ना, तो मुझे खुद जजमेंट नहीं लग रही है मैं कहाँ क्लिक कर रहा हूँ। तो जैसे ये स्लो मोशन में हम यहाँ गए तो स्लो मोशन के बाद ये पूछता है कि आपको कितना स्लो करना है। जैसे मेरे को ज़रा मैं करता हूँ, हाँ अब देखो स्लो मोशन दिखा रहा है ना कॉर्नर पे, देखो स्लो मोशन एट एक्स, तो ये ऑप्शन देता है कितना स्लो करना है इसको आपने, एट एक्स, फोर एक्स या टू एक्स। टू एक्स पे ये थोड़ा फास्ट रहेगा और एट एक्स पे ये बिल्कुल स्लो कर देगा। मैंने इसकी स्लो मोशन की भी अपने में जो मैंने वीडियो बनाई थी अभी दो दिन पहले, उसमें मैंने स्लो मोशन का एक शॉट डाला था, तो उसमें मैंने इसको फोर एक्स पे रखा था, एट एक्स पे नहीं रखा था। तो उस वीडियो का मैं डाल दूँगा डिस्क्रिप्शन में लिंक, आप चेक कर लेना।
अब बात कर लेते हैं इसके लेंस की। इसके अंदर ना दो लेंस आते हैं बेसिकली। ये ऊपर वाला जो पोर्शन है ये तो इसका प्रोटेक्शन ग्लास है, ताकि जो कि मैंने आपको बता दिया था कि डस्ट और वाटर अंदर ना जाए। इसके अंदर दो एस्फेरिकल लेंसेज आते हैं और वन ट्वेंटी वन सेवेंटी डिग्रीज़ का इसका एफ ओ वी है, यानी कि फील्ड ऑफ व्यू है वन सेवेंटी डिग्रीज़, जो कि बहुत अच्छा है। वन सेवेंटी डिग्रीज़ को बहुत अच्छा माना जाता है। और जो बाहर बाहर वाली डिस्प्ले है, एक्सटर्नल डिस्प्ले है वन पॉइंट थ्री इंचज़ की, इसको आप स्विच कर सकते हो। यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ करके। आपने क्या करना है, इसको डबल टैप करना है, ये आपकी बाहर वाली डिस्प्ले हो गई है इनेबल। देखो मैंने इस तरीके से कैमरा पकड़ा है, अभी मैं कैमरे की बात नहीं करूँगा कि मैंने कैसे पकड़ा है। तो ये वाली जो बाहर वाली डिस्प्ले है ना, चाहे हम बाहर वाली डिस्प्ले हो गई, ये भी एच डी डिस्प्ले है, और जो ये वाली डिस्प्ले है, अब देखो ये ऑन हो गई, मैंने डबल टैप किया तो पीछे वाली डिस्प्ले ऑन हो गई। हाँ, तो मैं डिस्प्ले की बात कर रहा था, ये वाली जो डिस्प्ले है बेशक ये फ़ोन में आपको थोड़ी ब्लर दिखाई दे, क्योंकि यहाँ पे ना लाइट थोड़ी सी कम है रूम में, और दूसरी चीज़ मैं फ़ोन से शूट कर रहा हूँ तो इतनी क्लैरिटी नहीं है, बट अगर आप इन पर्सन इस डिस्प्ले को देखोगे ना ये वाली, तो ये बहुत क्लियर है। ये एक यू एच डी डिस्प्ले है, कंपनी की वेबसाइट में लिखा था ये यू एच डी की, यानी कि फोर के कंपैटिबल डिस्प्ले है ये। इसमें जो आप फुटेज देखोगे ना वो बिल्कुल क्लियर दिखेगी। और इसी तरह ये वाली जो डिस्प्ले है बाहर वाली, ये भी बहुत क्लियर है। हालांकि ये यू एच डी नहीं है, ये एच डी डिस्प्ले है, बट फिर भी ये बहुत क्लियर है। तो डिस्प्ले के मामले में तो ये कैमरा बहुत बढ़िया है। ये वाली डिस्प्ले हो गई या ये वाली डिस्प्ले हो गई, ये बहुत क्लियर है, बहुत क्लैरिटी दिखती है इनमें। बाकी कंपनी तो ये भी क्लेम करती है, ये जो बाहर वाली इसका जो ग्लास है ये बेसिकली एक फ़िल्टर है, तो कंपनी ये भी कहती है कि आप इस फ़िल्टर को चेंज करके इस पर दूसरे टाइप के फ़िल्टर्स भी लगा सकते हो, जैसे कि एन डी फ़िल्टर हो गया और you we filter हो गया, वो भी लगा सकते हो। बट मुझे इनकी जो वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट है, उस पर ऐसा कुछ मिला नहीं। मैंने ढूंढा था कि अलग से अगर फ़िल्टर मिल जाए, बट उन्होंने दिया नहीं है। वेबसाइट पे तो नहीं है, बट एस जे कैम का जो सेक्शन है वेबसाइट पे, उसमें उन्होंने बता रखा है कि ये रिप्लेसेबल है, बट मुझे कुछ देखने के लिए मिला नहीं। मैंने सोचा कि चलो आपको बता देता हूँ। इसका जो चिपसेट है वो है Ambarella S two two S eighty five इसके अंदर यूज़ हुआ है। और इसके अंदर जो इमेज सेंसर यूज़ हुआ है वो सोनी का I M X three seven seven use किया गया है कंपनी द्वारा। और इसमें आप सेवन ट्वेंटी से लेके फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक शूट कर सकते हो। और फोर के की इसकी जो क्लैरिटी है वो बहुत ही अच्छी है, बहुत ही क्रिस्प है, अल्ट्रा क्रिस्प। बट एक चीज़ मुझे इसमें अच्छी नहीं लगी, जब आप इसको फोर के सिक्सटी एफ पी एस पे सिलेक्ट करते हो, रुको मैं आपको दिखाता हूँ ज़रा। तो जब आप इसको फोर के सिक्सटी एफ पी एस पे सिलेक्ट करोगे ना, फिर वैसे तो क्लैरिटी बहुत अच्छी है फोर के की सिक्सटी एफ पी एस पे करने के बाद भी, लेकिन उस टाइम पे इसमें ना थोड़ी सी डिस्टॉर्शन आ जाती है। डिस्टॉर्शन इन द सेंस कि इसमें फ़िश आई इफ़ेक्ट आ जाता है। फ़िश आई वो होता है जैसे बैरल डिस्टॉर्शन होता है, जिन लोगों को नहीं पता। तो बैरल डिस्टॉर्शन का मतलब है कि आपकी जो फुटेज है ना वो साइड से जब आप इसको प्ले करोगे कंप्यूटर पे या किसी बड़ी स्क्रीन पे, जैसे टीवी वगैरह की स्क्रीन होती है, तो साइड से यहाँ से और यहाँ से थोड़ी सी ना गोल हो जाती है पिक्चर, तो वो एक तरीके की डिस्टॉर्शन होती है, बैरल डिस्टॉर्शन कहते हैं उसको फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी के टर्म्स में ना। तो वो चीज़ आ जाती है 4K 60 FPS पे, और जब तक इसमें 4K 30 FPS तक रहेगा तब तक ठीक रहेगा, कोई डिस्टॉर्शन नहीं है किसी टाइप की। तो बस मुझे वो चीज़ नहीं अच्छी लगी इसकी। और इसकी बैटरी जो चार्ज हो जाती है वो हो जाती है जी ढाई से तीन घंटे के बीच में चार्ज हो जाती है। मैंने लगाया था फाइव वोल्ट टू एम्पेयर्स का जो चार्जर है उसके साथ मैंने चार्ज किया था, जो फ़ोन का बेसिकली आजकल चार्जर आता है। तो ढाई से तीन घंटे में इसकी फुल बैटरी चार्ज हो गई थी। और इसका जो वेट है वो है जी वन वन टू ग्राम्स, एक सौ बारह ग्राम के आसपास है। और इसकी जो पूरी बॉडी है ये, ये पूरी एलुमिनियम की बॉडी है, क्योंकि ये 4K में रिकॉर्ड करता है तो थोड़ा सा गर्म हो जाता है ये, तो उसको गर्म ना हो और ये कैमरा बंद ना हो, जैसे कि गोप्रोज़ में बहुत बड़ी प्रॉब्लम बताई गई है कि जो गोप्रो कैमराज होते हैं वो गर्म होने के बाद ना बंद हो जाते हैं, तो इसमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। ये गर्म होने के बाद कभी बंद नहीं होता, क्योंकि इसकी जो मेटल की बॉडी है एलुमिनियम की, तो एलुमिनियम की खासियत ये होती है इस पर जब हवा लगती रहती है, जब आप यूज़ कर रहे होते हो तो ठंडा होता रहता है इसका इंटरनल जो सर्किट है पूरा, जिसकी वजह से बंद नहीं होता। तो ये भी इसमें अच्छी चीज़ है एक। मैंने इस कैमरा को परचेज़ किया था अमेज़ोन से, ट्वेंटी फोर थाउजेंड समथिंग कुछ किया था मैंने परचेज़, और फिफ्टीन हंड्रेड के आसपास का मेरा माइक्रो एस डी कार्ड था, जो कि कंपनी ने दिया नहीं था, मैंने आपको बताया, वो देना चाहिए था। बेशक प्राइस थोड़ा सा इस कैमरे का बढ़ा देते, लेकिन उनको एस डी कार्ड देना चाहिए था ताकि लोग सरप्राइज़ ना हो, जैसे मैं हुआ था कि एस डी कार्ड तो इसमें मिला नहीं। तो वो चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगी थी, कंपनी को देना चाहिए इसमें एस डी कार्ड भी। तो ये कोई पच्चीस छब्बीस हज़ार के बीच में ये मुझे ओवरऑल पड़ गया था, और इसकी परफॉर्मेंस बढ़िया है। अगर आप एक बजट फ्रेंडली कैमरा देख रहे हो तो उसके हिसाब से ये कैमरा एक बहुत बढ़िया है। इसकी वीडियो क्वालिटी की बात करें और ऑडियो क्वालिटी की बात करें तो वो भी बहुत अच्छी है। मैं एक बार आपको बता चुका हूँ, फिर भी मैं एक बार फिर से बता देता हूँ कि इसकी जो वीडियो के फुटेजेस के सैंपल हैं वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, जो मैंने व्लॉग्स बनाए हैं रेफरेंस के लिए, तो आप उसको देख लेना। ये था जी Sjcam10ProDualScreen का रिव्यू। अब जैसे मैंने आपको बताया कि मैं कोई प्रोफेशनल टेक्निकल रिव्यूअर तो नहीं हूँ, तो अगर मुझसे कोई पॉइंट मिस हो गया हो तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ लेना या मुझे बता देना, जैसा भी आपको ठीक लगे, तो मैं उसको कवर करने की कोशिश करूँगा। कमेंट बॉक्स में मैं आपका रिप्लाई कर दूँगा। तो आज का वीडियो करते हैं आप बंद। अगर आपको पसंद आया हो ये वीडियो, आज का रिव्यू मेरा InSearchOfParadise पे, तो इसको आप लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। बाकी की अपडेट्स मैं अपने दूसरी वीडियोस में दूंगा, जो कि मेरे रेगुलर मेरे चैनल पे वीडियोस आते हैं, जो लोग देखते हैं उनको पता है मैं किस टाइप का कंटेंट बनाता हूँ। तो मेरे जो अपडेट्स हैं और मैं कुछ एक दो दिन से जो वीडियोस नहीं डाल रहा, मैं क्यों नहीं डाल रहा, वो मैंने कम्युनिटी पे पोस्ट कर दिया था। तो उसके बारे में जो भी अपडेट्स हैं वो मैं अपने अगले वीडियो में आपको दूंगा। तो इस वीडियो को करते हैं आप क्लोज़। ओके, अब हम चलते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो कर देना लाइक, एक बार फिर से बता रहा हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Okay, bye bye.